Establishment of the racial state. It means Germany में हिटलर ने किस तरह से Racial State का एस्टैब्लिशमेंट किया, किस तरह से Racial State सेटअप किया, इसके बारे में इस टॉपिक में दिया गया कि सबसे पहले हिटलर के द्वारा जो है वो एक्सक्लूसिव रेशियल कम्युनिटीज़, यानी जो प्योर नॉर्डिक जर्मन आर्य थे उनके लिए जो है वो सारी सुविधाएँ थी। बाद बाकी जितनी अदर कम्युनिटीज़ थी वो सारे undesirable थे, यानी वो जीने योग्य नहीं थे, वो अयोग्य थे, वो सरवाइव नहीं कर सकते थे। और वो भी नॉर्डिक जर्मन आर्य में केवल उन्हें ही प्योर माना जाता था जो हेल्दी हो, यानी अगर वो किसी तरह का फिजिकल डिसेबल हो, जैसे कि अंधा हो, लंगड़ा हो, लूल्हा हो, उसे जो है वो उस जर्मनी में रहने का कोई अधिकार नहीं था। वैसे undesirable सारी कम्युनिटीज़ को और नॉर्डिक जर्मन आर्य जो undesirable थे उन्हें उस कंट्री से जाने के लिए हिटलर ने कह दिया। जो लोग चले गए उन्होंने अपनी जान बचा ली, जो नहीं गए हिटलर ने बड़े पैमाने पर उन सभी लोगों के जो है वो कत्ल किए। जैसा कि पहले भी टॉपिक में आप डिस्कस कर चुके हैं कि किस किस कितनी बड़े पैमाने पर किस कम्युनिटीज़ को हिटलर ने हर्ट किया। हिटलर के द्वारा जिन कम्युनिटीज़ को मारा गया उनमें ज्यूज़ अकेली कम्युनिटीज़ नहीं थी, ज्यूज़ के अलावा भी बहुत सारी कम्युनिटीज़ थी जिसको इस तरह की प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ी। यह बड़े पैमाने पर जो है वो लोगों के मन में डर भय जो है वो पैदा किया गया। सबसे पहले तो इनके जो है वो टेस्ट कराए जाते थे कि ये प्योर नॉर्डिक जर्मन आर्य हैं कि नहीं है। कई तरह के स्पेशलिस्ट होते थे जिनके थ्रू इसी के तहत जो है वो जर्मनी, पोलैंड और रसिया पे यही कॉन्सेप्ट रखकर आक्रमण करता है, उनके रिसोर्सेज को जीतकर अपने में मिलाना चाहता है। जो वहाँ के लोग होते हैं उन्हें अपना गुलाम बनाकर अपने यहाँ लेबर के तौर पर जो है वो इस्तेमाल करना चाहता है। ये सारे स्टेप्स जो है वो जर्मनी में हिटलर्स के द्वारा उठाए गए। जो जितनी भी कम्युनिटीज़ थी उन सभी कम्युनिटीज़ में हिटलर या नाजी जो थे वो सबसे ज़्यादा घृणा और चिढ़े हुए होते थे, वह कम्युनिटी थी ज्यूज़। ज्यूज़ कम्युनिटी से इतना ज़्यादा घृणा करने के पीछे हिटलर और उसकी नाजी लोगों की एक स्टीरियोटाइप स्टोरी यह है कि उनका मानना था कि यही जो है वो जीसस क्राइस्ट के किलर हैं, यानी हिटलर और उसके नाजी पार्टी के फॉलोवर्स का मानना और सोचना यह था कि ज्यूज के कारण ही जो है वो जीसस क्राइस्ट की मृत्यु हुई, इसीलिए इन्हें जीने का कोई हक नहीं है, ये ईसा मसीह के हत्यारे हैं और इन्हें मार दिया जाए। इन्हें जो है वो घेटों में रखा जाता था। घेटों कहने का मतलब है कि इनको इनके घर से निकालकर एक पतला सा क्षेत्र होता था जो लकड़ी के बने होते थे, जहाँ बहुत सारी गंदगियाँ होती थी, उन क्षेत्रों में जो है इन्हें रखा जाता था। तो इस प्रकार से हिटलर और उसकी नाजी जो लोग थे, ज्यूज लोगों के साथ इस तरह के व्यवहार कर कर उन्हें उनके घरों से निकाल कर बाहर किया गया। हिटलर ने ये काम जो है वो कई स्टेप्स में किए, जैसे कि अगर हम बात करें 1933 से लेकर 38 तक, हिटलर ने सबसे पहले तो अपने लोगों को जो है वो मजबूत किया, जो है ज्यूज लोगों के अगेंस्ट लोगों को भड़काया, उनके मन में जो है उस तरह के ख्याल डाले। और सेकेंड फेज के तहत जब वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ, उस दौरान जो है वो 1939 से लेकर 45 के बीच कई लाख लोगों की संख्या में इन्हें जो है वो मारा गया। ये सारे काम जो है वो हिटलर के द्वारा किए गए। जो भी undesirable क्लास माने जाते थे उन्हें निकाल कर जो है वो जर्मनी के बाहर जो सरकार के तौर पर क्षेत्र जाना जाता था उस क्षेत्र में जो है वो भेज दिया जाता था, जो बहुत ज़्यादा गंदगी रहती थी, कई तरह के सड़े गले चीज़ रहते थे, उन क्षेत्रों में जो है वो भेजा गया। जितने भी पॉलिश लोग थे यानी पोलैंड के लोग थे, उनके घर संपत्ति को जो है वो हिटलर्स के लोगों के द्वारा लूट लिया गया, उनके बच्चों को छीन लिया गया और उनके बच्चों को जो है वो वेरिफिकेशंस के लिए भेज दिया जाता था। अगर वो बच्चे नॉर्डिक जर्मन आर्य निकलते थे तो उन्हें हिटलर जो है वो अपने साथ उनके लिए अनाथालय बनाकर जो रखा था उसमें उनका पालन पोषण करता था, और नहीं जो बच्चे नॉर्डिक जर्मन आर्य नहीं होते थे उन्हें जो है वो मार दिया जाता था। तो ऐसा इसलिए होता था क्योंकि बहुत सारे पॉलिश लोग ऐसे थे जो जर्मन लड़कियों से शादी किए हुए थे, और बहुत सारे जर्मन लोग भी ऐसे थे जो पॉलिश लड़कियों से शादी किए हुए थे। इसीलिए उनके बच्चों के साथ जो है वो इस तरह का व्यवहार कर कर उनका वेरिफिकेशंस किया जाता था कि कौन इसमें प्योर नॉर्डिक जर्मन आर्य है, कौन नहीं है। जो नॉर्डिक जर्मन आर्य होता था उसे माफ़ी और तरक्की के लिए जो है वो ऑप्शंस मिलते थे, और जो नहीं होता था उन्हें मार दिया जाता था। इतनी क्रूरतम जो है वो व्यवहार हिटलर्स के द्वारा जो है वो ज्यूज, पॉलिश, हर तरह की कम्युनिटीज़ के लोगों पर की गई।